Hi friend, welcome to PLC. C plus plus के इस सीरीज में आज हम लोग पढ़ेंगे डिफ़ॉल्ट आर्गूमेंट। तो चलिए देखते हैं डिफ़ॉल्ट आर्गूमेंट क्या है। Generally a function is called with all the arguments as declared in function prototype declaration and function definition. Generally जब हम लोग Function को कॉल करते हैं तो Function के प्रोटोटाइप में जितने आर्गूमेंट हम वहाँ दिखाए रहते हैं, मतलब जितने आर्गूमेंट वहाँ हम लोग डिक्लेयर किए रहते हैं, उतने आर्गूमेंट पास करके ही हमें Function को कॉल करना होता है। ये जनरल रूल है। सी C language में तो ऐसा ही होता है, लेकिन C++ में एक एक्स्ट्रा फैसिलिटी क्या है कि आप डिफ़ॉल्ट आर्गूमेंट बना सकते हैं। कहने का मतलब है कि अगर आर्गूमेंट चार भेजना है तो वहाँ पे अगर आपने डिफ़ॉल्ट आर्गूमेंट सेट कर दिया है तो चार से कम भी आर्गूमेंट भेजते हैं तो वो आपका प्रोग्राम रन कर जाएगा, ठीक है। और बात रही कि बाकी का आर्गूमेंट कहाँ से मिलेगा, तो वो डिफ़ॉल्ट जो आप सेट किए रहेंगे वहाँ से वो बाकी का आर्गूमेंट ले लेगा। हो सकता है अभी तक मेरी बातें आपको समझ में नहीं आई होंगी, तो चलिए हम एक प्रोग्राम बनाते हैं और फिर वहाँ पे आपको समझाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग कोड कोडिंग करने चलते हैं। तो चलिए आइए हम इस प्रोग्राम को समझते हैं। यहाँ पे एक प्रोग्राम आपको दिख रहा होगा। इस प्रोग्राम में एक मेन Function है, ये ये रहा आपका मेन Function, जो किसी भी प्रोग्राम में ज़रूरी है कम से कम मेन Function होना। एक और Function आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये अलग है, इसका नाम है ऐड। तो ये कहीं ना कहीं एडिशन का काम कर रहा है, इसी के लिए उससे मिलता जुलता इसका नाम रख दिया गया है ऐड, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि इस Function का कैसे उपयोग किया जा रहा है। तो मेन Function को पहले हम लोग समझते हैं। मेन Function में यहाँ चार variable बनाया जा रहा है, ए बी सी डी। इसमें कुछ वैल्यू को इनिशियलाइज कर दिया गया है और एक नम नाम का variable है, ठीक है। और इस यहाँ पे क्या किया गया है, num equal to add A B C D. मतलब यहाँ पे ऐड देखने से लग रहा है कि एक Function है और उस Function में ए बी सी डी भेजा जा रहा है आर्गुमेंट के तौर पे। तो ये Function है कहाँ, तो अब यहाँ से कंपाइलर जंप करके आएगा उस Function के पास। तो ये रहा Function. Function में ए बी सी डी से जो वैल्यू मिल रहा है उस वैल्यू को रिसीव करने के लिए यहाँ पे कुछ पैरामीटर सेट किया गया है, इसे भी हम लोग आर्गुमेंट ही बोलते हैं। तो ये पैरामीटर यहाँ पे सेट किया गया है चार, चार सेट किया गया है। इसका मतलब ये बनता है कि ये Function कभी भी चार वैल्यू ही एक्सेप्ट करेगा और उसको ऐड करेगा, फिर उसे रिटर्न कर देगा। देखिए ये चार पैरामीटर यहाँ पे सेट कर दिया गया है, मतलब ये चार वैल्यू लेगा जो वैल्यू आई जे के एल में रिसीव करेगा। और फिर यहाँ पे एक वेरिएबल बनाया गया है आर ई एस नाम का। इस आर ई एस में आई जे के को जोड़कर रख लिया गया है। तो रिजल्ट किस में आ गया, आर ई एस वेरिएबल में। फिर आर ई एस वेरिएबल को रिटर्न कर दिया जा रहा है, मतलब जो भी रिजल्ट निकल के आएगा उसको रिटर्न कर दिया जा रहा है। तो मेरा समझाने का मतलब था कि ये Function क्या काम कर रहा है और कितने पैरामीटर इसको चाहिए। तो ये Function जोड़ने का काम कर रहा है और इसको चार नंबर चाहिए, मतलब आर्गुमेंट के रूप में चार नंबर को आपको भेजना होगा और उस चारों नंबर को जोड़कर ये वापस क्या रिटर्न कर देगा, रिजल्ट। तो रिजल्ट किस में आ जा रहा है, नम नाम के वेरिएबल में, ठीक है। और फिर नम नाम के वेरिएबल को यहाँ प्रिंट कर दिया जा रहा है, तो मैसेज के तौर पे आपको सम आएगा इक्वल टू जो रिजल्ट है वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। तो चलिए इस चीज़ को हम रन कराकर रिजल्ट भी आपको दिखा देते हैं, ठीक है। तो पहले हम रन कराते हैं। तो देखिए इसे हमने रन कराया, तो रन कराया, आउटपुट में क्या आया, सम इक्वल टू फोर्टीन। फोर्टीन क्यों आया, क्योंकि आप खुद देखिए कि वैल्यू कौन कौन वैल्यू आ रहा है। तो दो तीन चार पाँच, दो तीन चार पाँच को ऐड कीजिएगा तो फोर्टीन ही आएगा। तो ये प्रोग्राम सही काम कर रहा है, चलिए सही काम कर रहा है। अब कुछ चीज़ को समझते हैं। ये रहा Function, Function में कितने पैरामीटर हैं, चार। तो Function में जितने पैरामीटर सेट है तो इस Function को कभी भी कॉल किया जाएगा तो चार आर्गुमेंट ही भेजना होगा आपको, तभी ये Function काम करेगा, वरना काम नहीं करेगा, ठीक है। तो इस Function को यहाँ पे डिफाइन किया गया है, ठीक है, यहाँ कॉल किया गया है, ठीक है। और Function को डिक्लेयर भी करना जरूरी होता है, तो डिक्लेरेशन का काम कभी भी कहाँ होता है, मेन Function के ऊपर। तो देखिए यहाँ पे डिक्लेयर किया गया है। तो ये रहा Function डिक्लेरेशन, ये रहा Function कॉलिंग और ये रहा Function डिफिनेशन। इन सारे चीज़ों को हम काफ़ी डीपली पढ़ाए हैं C language के सीरीज़ में, तो उसका लिंक हम डाल देंगे। C language के सीरीज़ में हमने जो भी Function को पढ़ाया है, तो आपको अगर यहाँ दिक्कत होगा तो वहाँ से जाकर पढ़ लीजिएगा, तो फिर ये सब चीज़ और भी समझ में आपको आ जाएगा, ठीक है। तो ये रहा Function डिक्लेरेशन, ये रहा Function डिफिनेशन, ये रहा Function कॉलिंग, ठीक है, इतना चीज़ क्लियर। तो अब देखिए, अब हम क्या करते हैं, जो भी Function कॉलिंग हो रहा है उसमें हम क्या करते हैं कि एक आर्गुमेंट कम दे के देखते हैं क्या ये ऐड करके हमें दे रहा है। तो देखिए एरर देगा, मतलब ऐड नहीं करेगा। चलिए करके देखते हैं। हम यहाँ से जो कॉल कर रहे हैं, तो कॉल कर रहे हैं तो ए बी सी डी जो भेज रहे हैं चार आर्गुमेंट, तो एक आर्गुमेंट हमने काट दिया, तीन ही हम सेंड कर रहे हैं। ओके, अब रन कराते हैं। देखिए रन नहीं किया, एरर आ रहा है, ठीक है ना।
हम क्या करते हैं, दो ही भेजते हैं, दो आर्गुमेंट, एक और कम कर दिया हमने। अब रन कराते हैं, देखिए एरर आएगा, आ रहा है ना। कहने का मतलब है कि जो आप यहाँ डिफिनेशन में डिक्लेयर किए हैं, मतलब पैरामीटर, उतना आर्गुमेंट आपको भेजना होगा। यहाँ डिक्लेरेशन में जितना आपने दिखाया है पैरामीटर, उतना आर्गुमेंट आपको भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कंसेप्ट है जनरली, ये कंसेप्ट है Function का। लेकिन C प्लस प्लस में एक एक्स्ट्रा चीज़ आपको क्या मिल जाता है, डिफ़ॉल्ट आर्गुमेंट का। डिफ़ॉल्ट आर्गुमेंट का मतलब क्या है, कुछ आर्गुमेंट वैल्यू आप डिफ़ॉल्ट सेट कर सकते हैं पहले से कि अगर कहीं से पैरामीटर कम पास किया जा रहा है, मतलब कम आर्गुमेंट दिया जा रहा है Function कॉलिंग टाइम, तो कुछ वैल्यू यहाँ से ले ले। बात समझे? तो उस तरह से देखिए कैसे काम करता है, हम उस तरह से भी कोडिंग करके इस चीज़ को देखते हैं। तो पहले हम लोग डिफ़ॉल्ट आर्गुमेंट कैसे सेट करते हैं, इस चीज़ को कोडिंग करके आपको हम बता देते हैं, ठीक है। तो चलिए डिफ़ॉल्ट आर्गुमेंट पहले हम लोग सेट करते हैं। डिफ़ॉल्ट आर्गुमेंट सेट करने के लिए कुछ नहीं करना होता है। जब आप डिक्लेयर किए हैं Function डिक्लेरेशन जो सबसे टॉप में होता है मेन Function के ऊपर, वहाँ पे आपको हर एक Variable में कुछ वैल्यू असाइन कर देना होगा जितना आप चाहते हैं। जैसे कि हमने आई को 10 दे दिया और जे को इनिशियलाइज कर दिया 20 से। ये आप अपने ज़रूरत के अनुसार इनिशियलाइज कर सकते हैं। हमें बस example के तौर पर करके देखना है, तो हम कुछ कुछ वैल्यू क्या करते हैं, इनिशियलाइज कर देते हैं। तो चलिए जितने भी आर्गुमेंट है वहाँ पे हम बस क्या कर दिए, इनिशियलाइज कर दिए। बस इनिशियलाइज कर देने मात्र से ही डिफ़ॉल्ट आर्गुमेंट का कंसेप्ट लागू हो जाता है। बात समझे? बस आर्गुमेंट जो भी ऊपर में Function डिक्लेरेशन हुआ है वहाँ पे जितने भी Variables हैं वहाँ पे उसको इनिशियलाइज कर देते हैं, तो इतना ही कर देने से डिफ़ॉल्ट आर्गुमेंट का कंसेप्ट लागू हो जाता है। चलिए अब देखिए इस प्रोग्राम को रन कराइएगा तो ये रन करेगा, भले ही यहाँ पे दो आर्गुमेंट क्यों ना पास हो रहा है। यहाँ पे देख रहे हैं ना, दो आर्गुमेंट ही पास हो रहा है, लेकिन फिर भी ये रन कर जाएगा। चलिए रन करा कर देखते हैं। देखिए रन कर गया, रिजल्ट क्या आया, 75। रिजल्ट भी हम आपको समझा देते हैं। पहले क्या करते हैं कि इसे तीन आर्गुमेंट के साथ कॉल करते हैं, मतलब सी भी हमने पास कर दिया, ठीक है। तीन आर्गुमेंट के साथ इसको कॉल करते हैं। अब देखिए अब रिजल्ट क्या आ रहा है, 49। तो अब रिजल्ट समझते हैं 49 कैसे आया।
ए बी सी, तो देखिए क्या आ रहा है, ए बी सी, मतलब ए में क्या है टू, फिर बी में क्या है थ्री और सी में क्या है फोर। तो इतना ऐड होकर के कितना हो गया नाइन। और डी तो आ नहीं रहा है, यहाँ से किसी तरह का डी नहीं आ रहा है, मतलब एल को वैल्यू यहाँ से नहीं मिल रहा है, यहाँ से नहीं मिल रहा है। तो एल को वैल्यू कहाँ से मिल रहा है, यहाँ से, जो डिफॉल्ट हम सेट किए हैं वहाँ से एल को वैल्यू मिल रहा है। तो एल के जगह पर कितना आ जाएगा फोर्टी, तो इधर से हो गया नाइन और प्लस फोर्टी, तो फोर्टी नाइन आउटपुट के तौर पे आ गया। समझ रहे हैं ना। तो ठीक उसी तरह से दो आर्गुमेंट देकर आप देख सकते हैं, हमने क्या किया, दो आर्गुमेंट ही दिया। अब इसको रन कराइए, आउटपुट कितना आ रहा है सेवेंटी फाइव। तो इस चीज़ को देख लीजिए, यहाँ पे आई में वैल्यू क्या आ रहा है, आई में टू, जे में कितना आ रहा है, जे में बी का वैल्यू आ जाएगा मतलब थ्री, के में वैल्यू सी का नहीं आ रहा है और एल में वैल्यू डी का नहीं आ रहा है, तो ये कहाँ से लेगा, ऊपर से लेगा। तो के में क्या आ गया, के में आ गया थर्टी और एल में क्या आ गया फोर्टी, तो ये थर्टी और फोर्टी कितना हो गया सेवेंटी, और ये टू एंड थ्री फाइव हो गया, तो सेवेंटी फाइव आ गया। देखे ना कैसे ये रन कर रहा है, ये डिफॉल्ट आर्गुमेंट जो सेट किए हैं तो वहां से खींच ले रहा है वैल्यू को, जब इसको आर्गुमेंट के तौर पे नहीं मिल रहा है कॉलिंग से। तो जब फंक्शन कॉलिंग से इसको आर्गुमेंट नहीं मिल रहा है तो ये डिफॉल्ट आर्गुमेंट से वैल्यू खींच ले रहा है, रेस्ट वैल्यू डिफॉल्ट आर्गुमेंट से ले ले रहा है, ठीक है। तो यही कंसेप्ट है डिफॉल्ट आर्गुमेंट का, ठीक है। तो वही कोडिंग यहाँ पे भी है, सेम कोडिंग है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा शॉर्ट में है। जो चीज़ हम वहाँ पे अभी समझाए हैं तो वही काम यहाँ पे किया गया है। तो आइए इस प्रोग्राम को भी हम आपको समझा देते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या किया गया है, सबसे पहले एक सम मैसेज के साथ ऐड नाम के फंक्शन को कॉल किया जा रहा है फोर आर्गुमेंट के हेल्प से। तो ठीक है, ये तो कॉल हो जाएगा, लेकिन फिर इसी इसी मेन फंक्शन में दोबारा कॉल किया जा रहा है ऐड फंक्शन को थ्री आर्गुमेंट के साथ। फिर इसी में थर्ड टाइम कॉल किया जा रहा है जहां टू आर्गुमेंट पास किया जा रहा है, फिर उसके बाद कॉल किया जा रहा है जहां एक आर्गुमेंट पास किया जा रहा है, फिर आखिरी में कॉल किया जा रहा है जहां कोई आर्गुमेंट पास ही नहीं किया जा रहा है। लेकिन फिर भी ये हर बार कॉल होगा, प्रोग्राम रन करेगा और आपको आउटपुट के तौर पे यहाँ कुछ ना कुछ आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोग्राम एक बहुत ही बढ़िया example है डिफॉल्ट आर्गुमेंट का, ठीक है। तो अब आप अब आप लोग इस प्रोग्राम को खुद से टाइप करके रन करा कर देखिएगा कि क्या होता है, ठीक है। आइए थोड़ा सा जो बचा हुआ है इसे भी हम पढ़ के आपको समझा दें। तो अब यहाँ पे क्या कह रहा है, C plus plus compiler allows the programmer to assign default values in the function prototype declaration. ये लाइन क्या कर रहा है कि C plus plus compiler programmer को ये अलाउ करता है कि जो Function प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन हो रहा है, ये जो डिक्लेरेशन है इसको Function प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन भी कहते हैं। तो Function प्रोटोटाइप डिक्लेरेशन में कुछ डिफ़ॉल्ट वैल्यू असाइन कर सकता है। तो देखिए यहाँ डिफ़ॉल्ट वैल्यू हमने क्या किया है, असाइन किया है। ठीक है, ये लाइन आपको समझ में आ गया। When the function is called with less parameter और without parameter, the default value values are used for the operation. जब यहाँ पे आ, आपको लेस पैरामीटर कहने का मतलब है जब आप Function को कॉल कीजिएगा लेस पैरामीटर के साथ, लेस पैरामीटर के साथ, तो जैसे कि यहाँ पे सब लेस पैरामीटर के साथ कॉल किया जा रहा है ना, मतलब एक एक दो दो कम आर्गुमेंट के साथ कॉल किया जा रहा है, या विदाउट पैरामीटर के साथ, जैसे कि यहाँ पे कोई आर्गुमेंट ही नहीं भेजा जा रहा है तो ये विदाउट पैरामीटर के साथ कॉल किया जा रहा है, तो उस सिचुएशन में डिफ़ॉल्ट आर्गुमेंट से ये वैल्यू क्या करेगा, ले लेगा। बात समझे? तो ये कह रहा है जो भी यहाँ पे थोड़ा सा दो चार लाइन लिखा हुआ है। तो अगर आपको ये पूरा समझ में आ गया है तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो डालें तो तुरंत आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।